नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Civil Design में। आज के इस वीडियो में जो delhi mumbai expressway का एमपी के jhabua डिस्ट्रिक्ट में काम चल रहा है उसकी update के बारे में देखेंगे। ये दिल्ली टू वडोदरा का पैकेज नंबर 25 है और पूरे delhi mumbai expressway जो कि 1280 किलोमीटर का है उसको बावन पैकेज में कन्वर्ट किया गया है। छोटे-छोटे पोर्शन में इसका काम किया जा रहा है और जब पूरा प्रोजेक्ट एक साथ कंप्लीट हो जाएगा तो ये सारा पब्लिक के लिए ओपन कर दिया जाएगा। तो अलग-अलग पैकेज की अलग-अलग एक्सपायरी डेट यानी कि कंप्लीशन डेट है और अलग-अलग पैकेज है, अलग-अलग टाइम पे स्टार्ट हुए हैं। तो ये पूरा जो पैकेज है ये मार्च 2023 में कंप्लीट होगा और ये पैकेज नंबर 25 है जो कि मध्य प्रदेश के jhabua डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और इसकी प्रॉपर जो लोकेशन है वो थांदला तहसील से 10 किलोमीटर की दूरी पे है। यहाँ पे देखिए इस लोकेशन में कर्ब लेइंग का कार्य जारी है और जहाँ पे एम्बैंकमेंट हाइट 6 मीटर से ज़्यादा है वहाँ पे कर्ब का लेइंग किया जा रहा है और इसके बगल में मेटल बीम क्रस्ट बैरियर का कार्य किया जाएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस एक्सप्रेसवे की update मैं इस अपने चैनल पे देता रहता हूँ। ये देखिए, ये W S A way side amenity जिसका प्रॉपर लोकेशन थांदला तहसील से 10 किलोमीटर की दूरी पे है और इस लोकेशन पे आपको रेस्ट करने का मौका मिलेगा जब आप इस अलाइनमेंट से गुजरोगे। तो यहाँ पे पेट्रोल पंप, रेस्टोरेंट आदि की सुविधाएँ दी जाएगी। और यहाँ पे देखिए <clears throat> जो डब्ल्यू एस ए है उसके अंदर सर्विस रोड दिया जा रहा है जो कि यहाँ पे व्हीकल पार्किंग की सुविधाएँ रहेगी। तो यहाँ पे जो व्हीकल है उसका अंदर मूवमेंट इस रोड के ज़रिए होगा। देखिए ये मेन अलाइनमेंट से लगभग 150 मीटर की दूरी पे है और ये मेन अलाइनमेंट से कनेक्ट है। मेन अलाइनमेंट में रैंप के माध्यम से सर्विस रोड के द्वारा एंट्री दी गई है इस डब्ल्यू एस ए में। और डब्ल्यू एस ए के अंदर ये देखिए यहाँ पे जो है सर्विस रोड है, इसका फॉर्मेशन किया जा रहा है। आप देख सकते हो वहाँ पे जो मेन अलाइनमेंट है और जहाँ पे ये टैंकर पड़ा है ये यहाँ पे इसका रैंप है जिसको हम सर्विस रोड बोलते हैं और इस सर्विस रोड के माध्यम से इस डब्ल्यू एस ए में एंट्री दी गई है। और ये अंदर जो सर्विस रोड बन रही है वो अंदर मूवमेंट करने के लिए यहाँ पे एक सर्विस रोड दी जा रही है। यहाँ देखिए इस पूरे एरिया में वाटर की जो कमी को पूरा करने के लिए यहाँ पे बोरवेल का कंस्ट्रक्शन किया गया है और इस बोरवेल के ज़रिए जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे वाटर की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। देखिए आगे में आप गड्ढा देख रहे होंगे, यहाँ पे देखिए बोरवेल खुदा हुआ है। ये जो लोकेशन है ये दोनों पहाड़ी एरिया के बीच की लोकेशन है और यहाँ पे पहले डीबीएम का वर्क कंप्लीट हो चुका है। अब मेटल बीम क्रस्ट बैरियर का कार्य किया जाएगा, तो उसके लिए शोल्डर को प्रॉपरली प्रिपेयर किया जा रहा है। उस साइड में मटेरियल डंपिंग के बाद ग्रेडिंग का कार्य शुरू हो चुका है। ग्रेडिंग करके यहाँ पे रोलिंग की जाएगी और इस शोल्डर को प्रिपेयर किया जाएगा। शोल्डर को एक इमरजेंसी लेन के रूप में यूज किया जाता है, जिसका स्ट्रेंथ मेन अलाइनमेंट के स्ट्रेंथ के बराबर होता है, बट उसका लुकिंग जो है थोड़ा डिफरेंट रहता है, जिससे कि इंटेंशनली कोई भी व्हीकल इस पर मूव ना कर सके। बट जब इमरजेंसी कंडीशन पड़े तो उस पर रुकने के बाद उसका स्ट्रेंथ जो है एज इट इज़ बराबर रहे मेन अलाइनमेंट से, जिससे कि इसका सेटलमेंट का चांसेस कम रहे। देखिए आगे में अरीवाल का लोकेशन है, वहाँ पे Geo Cell डाल के कंक्रीटिंग कर दिया गया है, जिससे कि मीडियन का जो मिट्टी है स्ट्रक्चर में ना गिरे और नीचे रूट प्रोवाइड किया गया है विलेजर्स के लिए। देखिए यहाँ पे स्लोप कटिंग का कार्य जारी है। स्लोप कटिंग करके स्लोप का ड्रेसिंग किया जाएगा। स्लोप ड्रेसिंग के बाद स्लोप का प्रोटेक्शन भी किया जाएगा। देखिए यहाँ पे ब्राउज़र और पेवर देख रहे होंगे। ये जो लोकेशन है यहाँ पे एक स्ट्रक्चर है, उस स्ट्रक्चर गैप में डीबीएम का काम बचा हुआ है, तो वहाँ पे डीबीएम का वर्क किया जाएगा। इस पैकेज में मेजर वर्क लगभग कंप्लीट हो चुके हैं और देखिए ये माइनर वर्क यहाँ पे स्लोप का प्रोटेक्शन किया जा रहा है, जिसमें Geo Cell बिछा के इसमें ब्लैक सॉइल का फिलिंग किया जाएगा और उसके ऊपर में ग्रास उगाई जाएगी, जिससे कि स्लोप का प्रोटेक्शन रहे और मिट्टी का इरोजन ना हो। इस साइड में देखिए ये इसका ये सिरा यहाँ पे कटिंग करके इसको ऊपर की तरफ दबा दिया गया है और नीचे भी यहाँ पे मशीन द्वारा कटिंग की जा रही है। कटिंग करके नीचे वाले एस को कवर किया जाएगा और उसके बाद यहाँ पे ब्लैक कॉटन सॉइल का फिलिंग किया जाएगा। Geo Cell के बारे में एक डिटेल्ड वीडियो मैं पहले से अपलोड कर चुका हूँ, तो आप चैनल पे जाके उस वीडियो को विजिट कर सकते हो। साथ ही मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पे देखिए कर्व लेइंग के बाद यहाँ पे इस पोर्शन को डाउन किया गया है। डाउन करके Geo Cell को फंसाया गया है।
और उसके बाद यहाँ पे ब्लैक कॉटन सॉइल का फिलिंग किया जाएगा, जिससे कि वीड का ग्रोथ है वो तेज़ी से रहे। चलिए इस वीडियो में इतना ही। इस पैकेज के update मैं आगे के वीडियो में देता रहूँगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच सके। Again thanks for watching, have a nice day.